Diwali पर कई तरह के चूड़े बनते हैं, उसी में एक होता है भाजक्या पोह्यांचा चिवड़ा, यानी कि bhajke pohe का चिवड़ा। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर bhajke pohe लिए हैं। ये बहुत ही इजीली मार्केट में अवेलेबल होता है। आप किसी भी किराना स्टोर में जाके देख लीजिए, ये आपको मिल जाएगा। ये बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी होता है। इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में तेल लिया है और उसमें मैंने कुछ कोकोनट के स्लाइस, ड्राई कोकोनट के स्लाइस को तल लिया है। ये बहुत ही जल्दी तल कर तैयार हो जाती है। बिल-, बिल्कुल गोल्डन और ब्राउन होने लगे तो आप इसे बाहर निकाल लीजिए। अब हम इसमें कुछ लहसुन की कलियाँ ऐड करेंगे, जो कि मैंने विद स्किन ली हुई है। आप चाहे तो विदाउट स्किन भी ले सकते हैं। विद स्किन लेने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसे भी बस लाइट ब्राउन होने पर आप बाहर निकाल लीजिए। अभी सेम तेल में हम कुछ मूंगफली को तल लेंगे। मूंगफली को भी लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक आपने तलना है, बीच-बीच में हिलाते रहना है। फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखना है। इसे निकाल कर एक एब्जॉर्बेंट पेपर पे ड्रेन करने के लिए रख दीजिए। कुछ चना दाल, रोस्टेड चना दाल को मैंने यहाँ पर लिया है, उसे भी मैंने फ्राई कर लिया है। इसे भी आप निकाल लीजिए और एब्जॉर्बेंट पेपर पे ड्रेन कर लीजिए। अब मैंने यहाँ पे कुछ कड़ी के पत्ते लिए हुए हैं। कड़ी पत्ते भी आप इसी तरह से फ्राई कर लीजिए, बाहर निकाल लीजिए। कुछ ग्रीन चिलीज़ को मैंने स्लिट किया हुआ है, वो भी आप लेकर फ्राई कर लीजिए। बहुत ज़्यादा कड़क नहीं करना है, बस लाइट करना है। अब एक पैन में वन टेबलस्पून ऑयल लीजिए, उसमें हाफ टी स्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून सौंफ और हाफ टी स्पून अजवाइन डालिए। बस फ्लेम को लो रखिए और इसमें हा-, one teaspoon chilli powder, one teaspoon धनिया पाउडर, हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कीजिए। और फ्लेम को यहाँ पे आपने बंद कर देना है और आपके जो bhajke pohe हैं वो इसमें ऐड करना है। bhajke pohe ऑलरेडी रोस्टेड होते हैं और बहुत ही क्रिस्पी होते हैं, इसलिए ज़्यादा इसे गर्म करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसी पैन में ये गर्म हो जाते हैं और रोस्ट भी हो जाते हैं। ये बहुत ही कम तेल में बन के तैयार होते हैं। अब इसी में हम थोड़ा सा नमक, पाउडर्ड शुगर और आमचूर पाउडर मिलाएंगे और सारे फ्राइड आइटम्स भी मैंने इसमें ऐड कर लिए थे। अब अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लीजिए। पैन गर्म होने के कारण ये रोस्ट हो जाते हैं और बहुत ही जल्दी क्रिस्पी हो जाते हैं। जैसे ही ये ठंडा हो जाए आप इसे एक एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए। Diwali पर अपने मेहमानों को इसे खिलाइए। बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और लेस ऑयल में बनकर ये तैयार हुआ है। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हैप्पी Diwali.